नमस्कार दोस्तों, AD CIVIL SERVICES classes में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सब लोग जान रहे हैं कि BPSC अभ्यर्थियों के द्वारा BPSC में सुधार को लेकर बहुत बड़ा आंदोलन चलाया जा रहा है और आपने देखा होगा कि दो बार बहुत बड़े पैमाने पर व्यापक तरीके से आंदोलन हुए, जिसमें 29 नवंबर और 7 दिसंबर का महाआंदोलन भी शामिल है। फ्रेंड्स, लेकिन आ, देखा जाए तो इस आंदोलन के कुछ सकारात्मक परिणाम सामने तो आए हैं, लेकिन व्यापक जो परिणाम सामने आने वाले हैं अभी तक वो दिखाई नहीं दे दिए हैं। और माना जा रहा है कि जब तक इस आंदोलन का जो मेन मकसद है, जैसे सीबीआई जांच की मांग या फिर जो भी अनियमितता है उसमें सुधार की मांग, जैसे कि परीक्षा नियंत्रक को हटाए जाने की मांग, जो भी पुराने कर्मचारी और अधिकारी BPSC में तीन साल से अधिक से समय तक कार्यरत हैं उनको हटाए जाने का मामला हो, या फिर आगे से जो क्वेश्चन सेट गलत किए जाते हैं उनको सही तरीके से सेट किए जाएं, 150 क्वेश्चन सही के सही सेट हों, तरह तरह के जो भी सुधार हैं उसमें अभी तक वो सकारात्मक परिणाम जो है सामने देखने को नहीं मिला है। तो जो सात तारीख को जो आंदोलन हुआ था उसमें जो दिलीप जो छात्र नेता हैं उनका ये कहना है कि सीएमओ ऑफिस से मेरे पास दो बार कॉल आया था और मुझसे जानकारी मांगी गई थी, विशेषकर जो भी गलत प्रश्न सेट किए गए हैं या उनके गलत उत्तर दिए गए हैं उनको लेकर, और भी जो सुधार जो अभ्यर्थी चाह रहे हैं उनका संज्ञान जो है सीएमओ ने लिया है। लेकिन इनके जानकारी देने के बाद अभी लगभग मान के चलिए कि एक से दो दिन गुजर चुका है, लेकिन अभी तक कोई अपडेट आयोग की तरफ से नहीं आया है। फ्रेंड्स, ये आंदोलन जो स्टार्ट हुआ था, ये आंदोलन जो स्टार्ट हुआ था तो ये शुरुआत में आयोग के खिलाफ था, लेकिन आयोग ने कोई इस पे अपना रवैया नहीं दिखाया, सकारात्मक रवैया नहीं दिखाया जिससे कि छात्रों की मांग को वो मान सके। तब छात्रों का आक्रोश जो है गवर्नमेंट की तरफ बढ़ा। और ये सही भी है कि जो कुछ भी आज आयोग में कमियां दिखाई दे रही है, धांधली या अनियमितता दिखाई दे रही है, उसके लिए कहीं ना कहीं जिम्मेदार जो है वर्तमान गवर्नमेंट जो है वो इसके लिए कहीं ना कहीं जिम्मेदार है, और हमारे मुख्यमंत्री जो हैं कहीं ना कहीं इसके लिए जिम्मेदार है, क्योंकि वो लंबे समय तक सत्ता में बने हुए हैं और जो कुछ भी अगर धांधली हो रहा है तो लाजमी है कि उनको भी मालूम होगा। अगर नहीं मालूम है तो ये तो और भी एक शासक के लिए अच्छी बात नहीं है कि आपके शासन में इतनी गड़बड़ी हो रही है, इतनी अनियमितता हो रही है और आपको जानकारी नहीं है। तो मेरा सीधे कहना है कि अगर यहाँ से कुछ अगर सकारात्मक परिणाम देखने को नहीं मिल रहा है और छात्रों की बात अगर नहीं मानी जाती है तो इसके लिए सीधे और सीधे तौर पे वर्तमान गवर्नमेंट जो है, जिनकी भी सरकार हो, चाहे वो आरजेडी और जे जेडीयू की मिलकर भी गठबंधन की ही सरकार क्यों ना हो, ये दोनों समान रूप से इसके भागीदार होंगे और दोषी होंगे। तो एक अभ्यर्थी होने के नाते मैं मानता हूँ कि सेमो के द्वारा जो संज्ञान लिया गया है उसका सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेगा और माननीय मुख्यमंत्री जो भी छात्रों की मांग है उन पर आप आगे की कार्रवाई करेंगे। और अभी फ़िलहाल तो उनकी कोशिश ये होनी चाहिए कि जो भी गलत तरीके से रिजल्ट दिए गए हैं, और गलत तरीके का सेंस ये है कि बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर गलत दिए गए हैं, उस पर आधारित ये रिजल्ट दिया गया है, तो उस अभी रिजल्ट को रोका जाए, यानी कि मेंस के एग्ज़ाम को रोका जाए और आगे जो भी सुधार इसमें हो सकता है सकारात्मक सुधार, वो सकारात्मक सुधार करके आगे की प्रक्रिया की जाए। आप लोगों को क्या लगता है फ्रेंड्स कि क्या होना चाहिए और आप किसको दोषी मानते हैं और क्या मानते हैं कि किसके हस्तक्षेप से ये मामला जो है सही तरीके से हो सकता है? मेरा तो ये सीधे मानना है कि ये जो पूरा प्रकरण जो है अगर सरकार चाहेगी तो इसको अपने स्तर से काफ़ी हद तक सही कर सकती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हम लोग अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए।